ये अमल हमें जाहिर करता है कि काला रंग हमेशा सफेद से ज्यादा गर्मी ज़स्प करता है दो एक लीटर की बोतले ले और इन बोतलों के उपर बिलकुल मसावी शकल के एक पर काले रंग का कागस चस्पा करें और दूसरे पर सफेद कागस जिस से हम रंगों के असर का मुआजना कर सकते हैं इस बोतल के अंदर काला कागस चस्पा है और इसी नाप का सफेद कागस हमने दूसरी बोतल पर चस्पा किया है इसके बाद दोनों बोतलों को बिलकुल मसावी मिकदार में पानी भरें बोतलों में एक एक थर्मा मीटर डालें हरारती पैमा डालें और इनकी शुरुवात की दरजाय हरारत की पैमाईश करें क्यूंके ये नल का पानी है इस वक्त इनका दरजाय हरारत 29 डिगरी सेलसियस है फिर दोनों बोतलों को बाहर तीन घंटे चिलचिलाती तेज दूप में रग दे इसके बाद में अगर आप दरजाय हरारत देखेंगे तो आप पाएंगे कि काली बोतल का दरजाय हरारत 12.5 celsius बढ़कर 41.5 celsius हो गया है जब के सफेद बोतल सिर्फ 5.5 celsius बढ़ा है यानि काला सफेद के मुकाबले कई ज्यादा गर्मी जजब करता है